गाइस गुजरात टाइटंस और दिल्ली कैपिटल के बीच इस आईपीएल का जो 32 मैच खेला जाएगा, मतलब गाइस जीटी वर्सेस डीसी के बीच जो आज का मैच होने वाला है उसके बारे में गाइस अपन इस वीडियो में डिटेल प्रिडिक्शन करने वाले हैं। एक तरफ गाइस आपको शुभमन गिल कप्तानी करते हुए दिखेंगे, एक तरफ ऋषभ पंत। और आपको बता दूं गाइस ये वाला मैच गुजरात टाइटंस के घर पे होने वाला है, मतलब नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद में। और अहमदाबाद का गाइस जो ये मैदान है ना, यहाँ का पिच काफी इंटरेस्टिंग है, क्योंकि गाइस इस मैदान पर एक पिच नहीं है, टोटल 11 पिचेस हैं। अब आज का मैच कौन से पिच पे होने वाला है वो अपन इस वीडियो में बात करेंगे, और साथ में उस पिच पे भाई कौन से बॉलर्स को मदद मिलेगी, स्पिनर्स को या फास्ट बॉलर्स को, उसके बारे में भी बात करेंगे। साथ में गाइज मैं आपको बताऊंगा इस वाले वीडियो में कि जीटी वर्सेस डीसी की आज के मैच में क्या प्लेइंग 11 होने वाली है। और चीज गाइस जीटी वर्सेस डीसी के बीच गाइस जब भी मैच होता है तब कौन-कौन से प्लेयर्स हैं जो परफॉर्मेंस देते हैं उसके बारे में बात करेंगे। और गाइज अगर आप इस वाले मैच में ग्रैंड लीग या मेगा लीग खेलने जा रहे हो ना, तो भाई दो प्लेयर मैंने पता करे हैं जो आज के मैच में काफी अच्छा कर सकते हैं, क्योंकि उनका इस मैदान पे रिकॉर्ड बहुत अच्छा है। तो उन दो प्लेयर्स को अपनी टीम में आप पक्का से रख लेना। आप कौन से प्लेयर है वो गाइज मैं आपको इस वीडियो में आगे बताने वाला हूं। साथ में गाइज आपको इस वीडियो में पता लगेगा आज के मैच के लिए कप्तान और वाइस कप्तान के लिए कौन बेस्ट होने वाला है, क्योंकि गाइज आपको बता दूं दिल्ली कैपिटल के है ना तीन प्लेयर्स ऐसे हैं जो काफी अच्छा कर रहे हैं। एक तो जैक फ्रेजर, एक ट्राइस्टन स्टब्स और डेविड वार्नर भी गाइस क्या आज के मैच में धमाका करेंगे वो भी अपन देखेंगे। साथ में गुजरात टाइटंस के गाइस आज के मैच में कौन-कौन से प्लेयर आपको लेके चलने हैं वो भी गाइस मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, क्योंकि गाइस इस, इस इंडियन प्रीमियर लीग 2024 में अभी तक मैंने आपको जितने वीडियोस दिए ना उसमें लगभग 70% मैचेस में मैंने जो इंफॉर्मेशन आपको शेयर की है वो बिल्कुल सही गई है। और आप लोगों के मैसेज भी आ रहे हैं कि भाई जब से आपका वीडियो देखने लगा हूं काफी अच्छी विनिंग होने लगी है, तो उसके लिए आप सभी भाइयों का दिल से शुक्रिया। बट गाइज आप लोग क्या एक गलती करते हो, आप पूरा वीडियो देख के नहीं जाते, फिर आप वो इंफॉर्मेशन मिस कर जाते हो जो शायद आपको दूसरे वीडियो में ना मिले। जैसे कौन सा बॉलर डेथ में बॉलिंग कराएगा, कप्तान वाइस कप्तान कौन बेस्ट है, प्लेयर बैटल आज के मैच की क्या रहने वाली है, ये सारी चीजें गाइज मैं इस वीडियो में बताऊंगा, इसलिए फिर से बोलूंगा लास्ट तक वीडियो देखना। और साथ में गाइज मैं आपसे एक निवेदन और करूंगा कि अगर आप मेरे श्योर एक्सपर्ट यूट्यूब चैनल पे पहली बार आए हैं या फिर आप पहले भी आ चुके हैं, बट अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे सब्सक्राइब का बटन है उसको दबा देना, बेल आइकन की घंटी दबा के ऑल प्रेस कर देना, क्योंकि भाई वीडियो आपको बहुत मिल जाएंगे, बट क्वालिटी के साथ अगर आपको बेस्ट इंफॉर्मेशन चाहिए जहां पे आपकी विनिंग कंफर्म हो जाए तो इस चैनल को पक्का से सब्सक्राइब कर लेना। और गाइस इस वाले वीडियो में आप लोगों के लिए फ्री गिव अवे है जिसमें आप हेडफोन विन कर सकते हैं टोटल 5 लोग।
और उसको विन करना बहुत आसान है। करना कुछ नहीं है, बस वीडियो पे आपको लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और वीडियो को स्टार्टिंग से लास्ट तक पूरा देखना है। तीनों काम कर दिए तो आप गिव अवे के विनर हो जाओगे। तो पक्का से गाइज ये तीनों काम कर देना और पूरा देख लेना, क्योंकि गाइज एक दो प्लेयर आज के मैच में ऐसे हैं उनको आप पक्का से रख लेना, क्योंकि बहुत लोग उस प्लेयर को मिस कर रहे हैं। ये चीज मैं आपको बता दूं। तो GT versus DC Indian Premier League 2024 का गाइज ये है 32 मैच जो खेला जाएगा नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद। और यहां का पिच कैसा होने वाला है वो अपन एक बार देखते हैं। गाइज आपको बता दूं, नरेंद्र मोदी स्टेडियम जो ग्राउंड है ना वो वर्ल्ड का सबसे बड़ा ग्राउंड है, काफी बिग ग्राउंड है। यहाँ की गाइज अगर शॉर्टेज बाउंड्री की भी बात करें ना तो वो भी 67 मीटर की है, तो यहाँ पे रन बनाना इतना आसान होता नहीं। इसके अलावा गाइज यहाँ पर है ना बैट्समैन और बॉलर्स दोनों को अच्छे पोर्शन में मदद मिलती है। और गाइज यहाँ पर सबसे ज्यादा जो विकेट्स निकालते हैं ना वो फास्ट बॉलर्स निकालते हैं, स्पिनर्स को उतने ज्यादा विकेट्स इस वाले पिच पे मिलते नहीं है। अगर मैं इस वाले ग्राउंड के एवरेज स्कोर की बात करूं ना तो वो रहता है लगभग 195 का, तो आप खुद देखिए कितना बड़ा स्कोर बनता है। जो team यहाँ पे आप देखोगे, जो team बाद में खेलोगी उसकी विनिंग चांसेस भी आई होती है। टोटल 30 में से 16 मैच सेकंड बैटिंग करने वाली team जीती है। तो अगर मैं ओवरऑल रिव्यू करूं अगर इस ग्राउंड की, तो ये ग्राउंड गाइस काफी बड़ा ग्राउंड है। पहली चीज, रन आपको काफी बनते हुए दिखेंगे, मतलब पिच बैटिंग सपोर्टिव है। और तीसरी चीज, यहाँ पे फास्ट बॉलर्स को अच्छी मदद मिलती है, बट स्पिनर्स का रोल भी इंपॉर्टेंट होगा। अब आज के मैच में क्या राशिद खान, नूर अहमद इंपॉर्टेंट बनेंगे, क्या अक्षर पटेल को रखना चाहिए, ये सारी चीजें मैं आपको आगे वीडियो में बताने वाला हूं। साथ में गाइस जीटी वर्सेस डीसी के आज के मैच की team प्रेडिक्शन आपको दूंगा, बट उससे पहले गाइस अगर आपने मेरा Telegram channel sure expert support को ज्वाइन नहीं किया है तो भाई टॉस के बाद हर मैच का फ्री अपडेट मैं वहां पे शेयर करता हूं, तो पक्का से ज्वाइन कर लीजिए। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में comment में आपको टॉप पे लिंक दिखेगा पिन किया हुआ Sure Expert Support के नाम से, बस क्लिक करना है, सीधा ज्वाइन हो जाओगे। टॉस के बाद हर मैच की बिल्कुल फ्री team वहां पे मिलती है और अच्छी विनिंग team जो मैं खुद शेयर करता हूं, पक्का से ज्वाइन कर लेना Telegram channel sure expert support. अब देखिए गाइस इस वाले वेन्यू पर इस आईपीएल 2024 में जो मैचेस खेले गए ना उनमें कैसा कैसा स्कोर बना है वो मैं आपको दिखा देता हूं। सबसे पहले 24 मार्च 2024 को मैच था गुजरात टाइटंस और मुंबई इंडियंस के बीच। जीटी ने भाई पहले बैट किया, एक सौ अड़सठ बनाए, एमआई एक सौ बासठ ही बना पाया। इस वाले मैच में भाई ज्यादातर विकेट फास्ट बॉलर से ले गए, तेरह विकेट और स्पिनर्स को केवल दो ही विकेट मिले। इसके बाद गाइस यहां पे मैच हुआ इकतीस मार्च 2024 को सनराइजर्स हैदराबाद और गुजरात टाइटंस के बीच। सनराइजर्स हैदराबाद ने एक सौ बासठ बनाए, जीटी ने एक सौ अड़सठ बना दिए। इस वाले मैच पे थोड़ी बहुत स्पिनर्स को मदद मिली, स्पिनर्स ने चार विकेट लिए, पेसर्स को छह विकेट मिले।
और इसके बाद फिर यहाँ पे मैच हुआ 4 अप्रैल 2024 को गुजरात टाइटंस और पंजाब किंग्स के बीच। ये वाला मैच गाइस काफी हाई स्कोरिंग मैच था और इस वाले मैच में ही पंजाब के शशांक सिंह ने काफी अच्छी बैटिंग करके मैच को विन किया था। जीटी ने 199 बनाए थे, पंजाब ने 200 बना दिए और इस वाले मैच में भी पेसर्स को 7 और स्पिनर्स को 4 विकेट मिले। तो अगर गाइस मैं इस तीनों मैचों को एनालाइज करूं ना तो एक चीज तो कंफर्म हो रही है कि यहाँ पे 160 प्लस का स्कोर तो बनेगा ही बनेगा, पहली चीज। दूसरी चीज, यहाँ पे अगर 10 विकेट मिलते हैं ना तो कम से कम 6 विकेट तो जा रहे हैं पेसर्स के खातों में और 4 विकेट जा रहे हैं स्पिनर्स के खाते में। अब आज के मैच में गाइस जो स्पिनर्स आपको रखने हैं ना वो बहुत सोच समझ के रखने हैं। अब कौन से स्पिनर को रखना है, राशिद को, नूर को, अक्षर पटेल को, वो सब मैं गाइस आप भी आगे वीडियो में आपको बताने वाला हूं, क्योंकि गाइस मैदान के अकॉर्डिंग ही बॉलर्स का सिलेक्शन किया जाता है या प्लेयर्स का सिलेक्शन किया जाता है। तो कौन से रखने हैं वो अपन आगे वीडियो में बात करने वाले हैं। अब गाइस आज के मैच में जीटी वर्सेस डीसी की क्या प्लेइंग 11 होने वाली है, क्योंकि ये वाला मैच दोनों ही टीमों के लिए इंपॉर्टेंट है, खास तौर से दिल्ली कैपिटल के लिए तो बहुत ज्यादा। अगर वो ये मैच भी हार जाता है तो इम्पॉसिबल सा हो जाएगा इसके लिए इस आईपीएल में टॉप 4 में जगह बनाना। अगर गुजरात टाइटंस की प्लेइंग 11 की बात करूं तो साई सुदर्शन के साथ आएंगे शुभमन गिल ओपन करने, इसके बाद आएंगे मैथ्यू वेड। अब देखिए हो सकता है आज के मैच में मैथ्यू वेड की जगह वापस से गाइज ये अपने मेन प्लेयर्स रिद्धिमान साहा को बुला सकते हैं। अगर वो थोड़ा फिट हो जाते हैं, इंजरी का कंसर्न है, अगर वो आ जाते हैं तो वो खेलते हुए दिखेंगे, क्योंकि मैथ्यू वेड वैसे भी विकेट कीपिंग इतनी कोई खास नहीं कर रहे और बैटिंग भी नहीं कर रहे। इसके बाद अभिनव मनोहर, विजय शंकर, राहुल तेवतिया, शाहरुख खान, राशिद खान, नूर अहमद, उमेश यादव, स्पेंसर जॉनसन और मोहित शर्मा। अब सबसे बड़ा प्रश्न उठता है कि आज के मैच में जीटी की तरफ से भाई कौन से बैट्समैन को रखे। यहां पर अगर अपन देखें तो साई है, शुभमन है, अभिनव है, विजय शंकर है, राहुल तेवतिया है। अगर बॉलिंग के ऑप्शन की बात करें तो 4 बॉलर है, राशिद, नूर, उमेश यादव, स्पेंसर और मोहित शर्मा, टोटल 5, और उसके बाद इंपैक्ट प्लेयर भी जुड़ जाते हैं। तो आज के मैच में जो बॉलिंग का सिलेक्शन अपन करेंगे वो इसी बेस पे करेंगे कि कौन सा डेथ में करा रहा है और कौन कंप्लीट ओवर्स करा रहा है। दिल्ली कैपिटल की बात करूं तो पृथ्वी शाह के साथ आएंगे डेविड वार्नर ओपन करने, इसके बाद जैक फ्रेजर आएंगे, फिर Rishabh Pant, Tristan Stubbs, Shai Hope, Axar Patel, Kuldeep Yadav, Mukesh Kumar, Ishant Sharma, Khaleel Ahmed और अभिषेक पोरल। अब इस वाली टीम में गई जो ओवरसीज प्लेयर है ना वो दो काफी अच्छा कर रहे हैं। अगर आप देखोगे जैक फ्रेजर लास्ट मैच में अच्छा करके गया, उससे पहले ट्राइस्टन स्टब्स हर मैच में अच्छा कर रहा है, डेविड वार्नर का बल्ला भी थोड़ा खामोश चल रहा है, और पृथ्वी शॉ और ऋषभ पंत में से कौन बेस्ट होगा वो बात करेंगे। और बॉलिंग में गाइज इनके पास है ना फास्ट बॉलर बहुत अच्छे हैं, यहाँ पे खलील है, ईशांत है, मुकेश है। अब इनमें से किसको पिक करके चलना, तो ये सारे कंफ्यूजन गाइज मैं आपको इस वीडियो में दूर करूंगा। साथ में एक प्रश्न आपसे पूछूंगा, अगर आप उसका आंसर सही कर देते हो ना इस वीडियो में तो आपको 1000 रुपए का फ्री गिव अवे भी मिलने वाला है। और गाइज एक चीज और बता दूं, इस वीडियो पे लाइक का टारगेट है 4000 लाइक्स का।
अगर आप इतने लाइक देते हो ना तो भाई को अच्छा लगेगा, खुश होऊंगा, मोटिवेशन मिलेगा। पक्का से लाइक करना और लाइक से ज्यादा है पूरा वीडियो लास्ट तक देखना, क्योंकि हर इंफॉर्मेशन इंपॉर्टेंट है, अदरवाइज विनिंग करना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। अब गाइस आज के मैच में भी है ना My11Circle एप्लीकेशन पे एक बहुत ही अच्छा ऑफर चल रहा है। ऑफर क्या है कि गाइस केवल आप एक रुपए लगा के, केवल एक रुपए लगा के गाइस आप पच्चीस हजार रुपए की गारंटेड फर्स्ट प्राइज विन कर सकते हैं, जहां पे आपके एक रुपए जाएंगे और पच्चीस हजार रुपए की आपको गारंटेड फर्स्ट प्राइज मिल जाएगी My11Circle ऐप पे। तो कैसे मिलेगी गाइस My11Circle ऐप को आपको सबसे पहले इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में comment पे आपको लिंक दिख रहा, दिख रहा होगा, उस लिंक से जाके एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। उसके बाद GT vs DC का मैच ओपन करना है और वहां पे आपको एक मेगा कॉन्टेस्ट दिखेगा जो कि एक रुपए का है, जाके ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि एक रुपए में गाइस कोई आपको इतना बड़ा प्राइस नहीं देने वाला। तो पक्का से जाइए ज्वाइन कर लीजिए। सभी भाई आपसे रिक्वेस्ट है। और रैंक वन पे पच्चीस हजार है, नीचे और भी प्राइजेस है, तो पक्का से आप ज्वाइन कर लेना। साथ में गाइज अगर आप वहां पे मेगा ग्रैंड लीग खेलते हो तो आपको एक करोड़ का कैश प्राइस तो मिल ही जाएगा। और अगर आप मेरे कोड से यहाँ पे डिपॉजिट करते हो, जो कि कोड है एक्सपर्ट तेईस, अगर आप एक्सपर्ट तेईस कोड यूज करते हो तो जितना आप डिपॉजिट करोगे उसका ट्वेंटी परसेंट आपको एक्स्ट्रा मिल जाएगा। मतलब आपने हजार डिपॉजिट किया तो आपको बारह सौ मिल जाएंगे। तो जाइए My11Circle ऐप को डाउनलोड करिए, साइन अप करिए, पंद्रह सौ का फ्री बोनस भी मिलेगा। और इस ऐप पे आप कैसे विन कर सकते हो, कैसे आज के मैच की team बनानी है, कौन से प्लेयर्स को रखना है, वो सब मैं आपको आगे वीडियो में बता दूंगा, तो वीडियो के साथ आप बने रहना। बट इस ऐप पे गाइस थोड़ा सा वित्तीय जोखिम इंक्लूड है, कृपया अपने रिस्क पर खेले, संभल के खेले। साथ में मेरा Telegram channel sure expert support भी आप पक्का से ज्वाइन कर लेना, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में comment पे दिख जाएगा। और इस यूट्यूब चैनल को भी पक्का से सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन की घंटी दबा के ऑल प्रेस कर देना ताकि आपको हर मैच का अपडेट नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो दोनों काम गाइस पक्का से कर लेने। अब सबसे बड़ी बात आती है कि भाई आज के मैच के लिए बाईस में से कौन से बेस्ट ग्यारह प्लेयर है जो आपको लेके चलना है और उनका रिकॉर्ड्स कैसा है। इसके अलावा कौन से बॉलर्स को किसको कप्तान वाइस कप्तान बनाना है, क्या प्लेयर बैटल है, सब चीजें गाइज मैं बताऊंगा। तो मैं फिर से आपको बोलूंगा, अब से जो वीडियो स्टार्ट हो रहा है ना कहीं भी स्किप मत करना, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले विकेट कीपर सेक्शन में गुजरात टाइटंस की तरफ से दिखेंगे मैथ्यू वेड, नंबर तीन पे खेलता है। लास्ट तीन मैचों में मिला के भाई अभी तक बारह रन बनाए और इस मैदान पर एक मैच आठ रन, सामने वाली team के अगेंस्ट एक मैच खेला है एक रन। दिल्ली कैपिटल की तरफ से ऋषभ पंत जो कि team के कप्तान है, नंबर चार पे खेलेगा। जब नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद में खेलता है, तीन मैच खेले, अट्ठासी रन बनाए, तीस का एवरेज।
और यहाँ पर एवरेज अगर आप देखोगे इसका जीटी के अगेंस्ट एक मैच खेला है तैयलीस रन और लास्ट तीन मैचों में इकतालीस और पचपन। अभिषेक पोरल जो लास्ट मैच पे काफी अच्छा करके गया था, as a impact player team के साथ खेलेगा और शाई होप को लास्ट मैच में मौका मिला था। बाकी लास्ट तीन मैचों में ग्यारह, तैंतीस, पांच, टी ट्वेंटी में अट्ठाईस का एवरेज। तो गाइज यहाँ पे आपको दिख तो चार प्लेयर रहे होंगे यार, बट मेरे अकॉर्डिंग आपको इन चार में से केवल एक ही प्लेयर लेके चलना है। और एक प्लेयर कौन है, वो है ऋषभ पंत, वो ही मेरे अकॉर्डिंग बेटर है। बाकी और सारे प्लेयर आप ग्रैंड लीग में, जीएल में ट्राई करिएगा, एसएल के अकॉर्डिंग बढ़िया नहीं है। आप यहाँ पर शाई होप या अभिषेक पोरल को भी रख सकते हो, बट जीएल में, नॉट एसएल में, मैंने आपको बता दिया है। तो यहाँ पर गाइस ग्यारह में से मैं अभी एक प्लेयर सेलेक्ट किया हूँ, बाकी के दस कौन होंगे वो अभी मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। इसके बाद गाइस बात करते हैं गुजरात टाइटंस के बैटिंग सेक्शन की। अब जीटी की तरफ से सबसे पहला नाम आता है इनके कप्तान शुभमन गिल का, जिनका रिकॉर्ड इस मैदान पे बहुत अच्छा है। अपने घर पे खेलना ये पसंद करता है, ओपन करेगा। और इस मैदान पे आप देखिए पंद्रह मैच आठ सौ पच्चीस रन, सिक्सटी नाइन का एवरेज है। और दिल्ली कैपिटल के अगेंस्ट तैंतीस का, लास्ट तीन मैचों में बहत्तर, उन्नीस, एटी नाइन, तो फॉर्म भी गजब है। तो अपन गाइज इस वीडियो में देख रहे हैं जीटी वर्सेस डीसी की आज के मैच की टीम प्रेडिक्शन। तो गुजरात टाइटंस के गाइस शुभमन गिल जो कप्तान है, इनको तो पक्का से टीम में रख लेना। अब सबसे बड़ा प्रश्न उठता है कि क्या इसको कप्तान वाइस कप्तान भी आज के मैच में बनाए, वो अपन अभी आगे देखेंगे। साई सुदर्शन ओपन करेगा, ये भी बहुत पसंद करता है इस मैदान पे खेलना। नौ मैच चार सौ चार रन पचास का एवरेज, सामने वाली टीम के अगेंस्ट एक मैच बासठ रन और लास्ट तीन मैचों में पैंतीस, इकतीस, तैंतीस, तो तीस की रेंज में हर मैच में रन बना रहा है। विजय शंकर को गाइस कंटिन्यू मौका मिल रहा है, टीम कंटिन्यू बैक कर रही है, बट फॉर्म बिल्कुल अच्छी नहीं चल रही। लास्ट तीन मैचों में आप देखिए सोलह, सत्रह, आठ और डीसी के अगेंस्ट तो एवरेज भी चौदह का है। और अभिनव मनोहर, इसका भी रिकॉर्ड अगर आप डीसी के अगेंस्ट देखोगे, दो मैच खेले केवल सत्ताईस रन बनाए तेरह के एवरेज से, इस मैदान पे एवरेज सत्ताईस का है। तो मेरे अकॉर्डिंग गाइस इस वाले मैच में जीटी की तरफ से आपको दो प्लेयर लेके चलने हैं। दो प्लेयर कौन है, एक तो साई सुदर्शन और एक शुभमन गिल। ये दोनों को पक्का रख लेना, दोनों मस्ट पिक है, बिल्कुल ड्रॉप मत करना। अब विजय शंकर को बिल्कुल मत रखना, अभिनव मनोहर को आप चाहो तो ग्रैंड लीग में एज ए ट्रम्प पिक लेके आ सकते हो। बाकी यहाँ पे दो प्लेयर ही बेस्ट होने वाले। इसके बाद गई दिल्ली कैपिटल के बैटिंग सेक्शन की बात करते हैं। डीसी की तरफ से आज के मैच में कौन से बैट्समैन अपने को रखने। सबसे पहला नाम आता है डेविड वार्नर, जो कि ओपन करेगा। लास्ट तीन मैचों में आठ, दस, अठारह, तो फॉर्म कहीं ना कहीं खराब चल रही है। और इसका रिकॉर्ड वैसे भी जीटी के अगेंस्ट अच्छा नहीं है। जीटी के अगेंस्ट इसने दो मैच खेले, केवल उनतालीस रन बनाए बीस के एवरेज से, तो बिल्कुल अच्छा एवरेज नहीं है। पृथ्वी शाह की बात करूं भाई, ओपन करेगा। इस मैदान पर तीन मैच खेले, एक सौ बयालीस रन बनाए पृथ्वी शाह ने। तो पृथ्वी शाह को ये वाला मैदान भाई बहुत सूट करता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे एवरेज कितना जबरदस्त है इसका, अप्रोक्स पचास का है। लास्ट तीन मैचों में बत्तीस, छियासठ, दस।
और यहाँ पर बात करूँ ट्राइस्टन स्टब्स की, लास्ट मैच अच्छा नहीं गया, 71 54, इकतीस का एवरेज है। और जैक फ्रेजर जिसने लास्ट मैच में 55 रन बना के दिल्ली कैपिटल को कहीं ना कहीं गेम में ला दिया। तो यहाँ पर गाइस अगर इनके प्लेयर्स को आप देखोगे ना तो लगभग सभी फॉर्म में एक वार्नर को छोड़ के आप देखिए पृथ्वी शॉ अच्छा कर रहा है, ट्राइस्टन अच्छा कर रहा है, जैक फ्रेजर अच्छा करना है, और वार्नर की बात करूं तो वो कुछ खास नहीं कर रहा। तो आज के मैच के लिए गाइज मैंने आपके लिए दो team बनाई है, दोनों team में इन दोनों प्लेयर्स को यूटिलाइज किया है। कैसे किया है मैं अभी आपको आगे दिखा दूंगा जब मैं आपको फाइनल team दिखाऊंगा। बाकी पृथ्वी शॉ, ट्राइस्टन और फ्रेजर ये तीन बढ़िया पिक है दिल्ली कैपिटल की तरफ से। इसके बाद गाइस बात करूं गुजरात टाइटंस के ऑलराउंडर्स के। ऑलराउंडर्स देखिए इनके कोई खास नहीं है। राहुल तवेतिया, इसका रोल सिंपल है, नीचे आके थोड़ी बहुत बैटिंग करनी है और एक तेजी से रन बनाने हैं। बाकी हर मैच में रन बना रहा है 22, 30, 23 और इस मैदान पर 7 मैच 104 रन। और यहां पर अगर मैं शाहरुख खान की बात करूं, ये एज ए स्पिनर है, बॉलिंग भी कभी-कभी कर लेता है। बाकी इस मैदान पे रिकॉर्ड बिल्कुल अच्छा नहीं है, 3 मैच खेले 17 रन और जीटी के अगेंस्ट 5 मैच आप देख सकते हैं, डीसी के अगेंस्ट 5 मैच में 39 रन बनाए केवल। मतलब आप सोच के देखिए कितना सा एवरेज है, नौ लगभग 8 का एवरेज है और लास्ट मैच में 14 रन। तो मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पे ऑलराउंडर में किसी को भी नहीं रखना है आपको जीटी साइड से, दोनों ही बढ़िया नहीं है। ऑलराउंडर अपन डीसी की तरफ से रखेंगे, अभी मैं दिखा देता हूं आपको किसको लेके आना है। डीसी की तरफ से देखिए एकमात्र ऑलराउंडर है अक्षर पटेल, जो आपको लगभग पूरे ओवर्स में करता हुआ दिखेगा। मैं भी आपको आगे बता भी दूंगा कौन सा बॉलर कितने ओवर्स कराएगा, डेथ में और पावर प्ले में कौन कराएगा। बाकी अक्षर पटेल आप देखिए इस मैदान पर 4 मैच 4 विकेट है और यहां पर आप देख सकते हैं इसका रिकॉर्ड, 3 मैच खेले 71 रन बनाए सामने वाली team जीटी के अगेंस्ट और लास्ट 3 मैचों में 2 विकेट इसको मिले। तो अगर आप ओवरऑल फॉर्म देखोगे ना अक्षर पटेल की, तो इस आईपीएल 2024 में तो अक्षर पटेल की फॉर्म भी उतनी कोई खास नहीं है, तो आप चाहो तो ड्रॉप भी कर सकते हो, उतना कोई खास पिक नहीं है अक्षर पटेल आज के मैच में भी, क्योंकि इसका जीटी के अगेंस्ट अभी तक कोई विकेट भी नहीं मिला। अब सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन आ गया बॉलिंग का, क्योंकि गुजरात के पास भी अच्छे बॉलर है, दिल्ली के पास भी अच्छे बॉलर है। अब कौन से बॉलर्स को आज के मैच में पिक करना है वो देखते हैं। अगर जीटी की बात करें तो राशिद खान इस मैदान पर काफी अच्छा करता है, इस मैदान पर 13 मैच 16 विकेट और डीसी के अगेंस्ट तो 11 मैच 18 विकेट और लास्ट 3 मैचों में एक एक विकेट इसको मिल रहा है, साथ में बैटिंग से भी 24 रन बनाए थे। मोहित शर्मा की बात करूं, फास्ट बॉलर है, आप देखिए इस मैदान पर मोहित शर्मा को बहुत पसंद है बॉलिंग करना, 10 मैच खेले 26 विकेट लिए मोहित शर्मा ने इस मैदान पर और सामने वाली team के अगेंस्ट एक मैच 2 विकेट, लास्ट 3 मैचों में 2। उमेश यादव को भी अगर आप देखोगे इस वाले आईपीएल में हर मैच में विकेट मिल रहा है, लास्ट 3 मैचों में अब तक 4 विकेट ले जा चुका है। नूर अहमद लास्ट 2 मैचों से फ्लॉप हो रहा है और स्पेंसर जॉनसन की बात करें इस मैदान पर एक मैच 2 विकेट।
तो अगर आप इस मैच के अकॉर्डिंग मेरे से बात करोगे तो मेरे अकॉर्डिंग जो सबसे बढ़िया पिक है वो है मोहित शर्मा, जिसको आप पक्का रख लेना क्योंकि ये इस मैदान पे अच्छा करता है। दूसरा राशिद खान, काफी बेटर पिक लग रहा है। और तीसरा नूर अहमद को आप लेके आ सकते हो क्योंकि नूर अहमद इस मैदान पे काफी खास है और अच्छा करके देता है। बाकी स्पेंसर उमेश को आपको रखना है वो आपका डिसीजन है, मैंने अपना डिसीजन आपको बता दिया है किसको रख सकते हो आज के मैच के लिए। दिल्ली कैपिटल के अगर मैं बॉलर्स की बात करूं तो इनकी team में जो सबसे अच्छा इस टाइम पे बॉलिंग कर रहा है ना वो है खलील अहमद। हर मैच में विकेट ले रहा है, लास्ट तीन मैचों में अब तक चार विकेट है। जीटी के अगेंस्ट भी आप देखिए तीन मैच पांच विकेट, इस मैदान पर एक मैच दो विकेट। ईशांत शर्मा जो कि फास्ट बॉलर है, ठीक ठाक परफॉर्मेंस आ रही है। कुलदीप यादव तो भाई आते ही छा गया, पहले ही मैच में तीन विकेट, उससे पहले एक, उससे पहले दो, अब तक छह विकेट ले जा चुका है तीन मैचों में। और मुकेश कुमार लास्ट तीन मैचों में एक तीन एक। तो यहां पर गाइस देखिए इस वाली team में तीन बॉलर बढ़िया है, कुलदीप यादव, मुकेश कुमार और खलील अहमद। अब इन तीन में से जो सबसे बेटर है वो है खलील अहमद और कुलदीप यादव, ये दो बेटर पिक बॉलर लग रहे हैं। अब देखिए गुजरात टाइटंस की तरफ से इंपैक्ट प्लेयर्स में से कौन-कौन खेल सकता है आज के मैच में। बी आर शरत है, दर्शन है, आर साई किशोर है, मानव सुथार है। मुझे नहीं लगता इनमें से कोई आएगा, अगर आएगा तो मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट दे दूंगा, वहां पे आप एक्टिव रहना। दिल्ली कैपिटल की तरफ से जाय रिचर्डसन है, कुमार है, सुमित कुमार है और प्रवीण दुबे है। अब देखिए आज के मैच में है ना आप लोगों को बड़ा कंफ्यूजन हो रहा होगा शुभमन गिल को लेके कि भाई शुभमन गिल को क्या ड्रॉप कर दे आज के मैच में, क्योंकि अपने घर पे खेलना पसंद करता है। तो प्लेयर बैटल से पता लगेगा कि डीसी का कौन सा बॉलर इसे परेशान करता है। तो आप देखिए यहाँ पे एनरिच नॉर्किया बाईस बॉलों पे तीन बार, खलील पच्चीस बॉलों में दो बार। तो अगर नॉटियास खेलता है तो कहीं ना कहीं रिस्की जोन में, वैसे खलील अहमद के अगेंस्ट पे रिकॉर्ड अच्छा नहीं है शुभमन गिल का। इसके अलावा शाहरुख खान को खलील अहमद दस बॉलों पे तीन बार आउट कर चुका है, तो शाहरुख खान को तो बिल्कुल मत रखना। रिद्धिमान शाह अगर आज के मैच में खेलता है और नॉटियास भी खेलता है तो ये दोनों ओपनर कहीं ना कहीं रिस्की पे रहेंगे, साहा और शुभमन गिल। और केन विलियमसन को कुलदीप यादव बत्तीस बॉलों पे दो बार आउट कर चुका है, बट विलियमसन मुझे नहीं लगता आज के मैच में खेलेंगे, इसकी संभावना मुझे कम नजर आ रही है। इसके अलावा ऋषभ पंत को आपको बता दूं राशिद खान छिहत्तर बॉलों पे दो बार और पृथ्वी शाह का आप देख सकते हैं बैटल, पृथ्वी शाह का उमेश यादव इक्कीस बॉलों पे दो बार आउट कर चुका है पृथ्वी शाह को। तो पृथ्वी शाह आज के मैच में रिस्की रडार में है, शुभमन गिल रिस्की रडार में है और रिद्धिमान शाह अगर खेलता है तो वो भी रिस्की रडार में है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। क्या गुजरात टाइटंस आज के मैच में कोई चेंज करेगा? मुझे इसकी पॉसिबिलिटी बिल्कुल नजर नहीं आ रही। वैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं डेविड मिलर की वापसी हो सकती है, विलियमसन की वापसी हो सकती है आज के मैच में, बाकी यहाँ पे chance कम लग रहे हैं।
इसके अलावा अगर दिल्ली कैपिटल की तरफ से भी देखें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एनरिच नॉर्किया हो सकता है आज के मैच में खेले, क्योंकि इसका रिकॉर्ड थोड़ा जीटी के अगेंस्ट अच्छा है, इसलिए मुझे लग रहा है नॉर्किया को ही बुला सकते हैं और बाकी कोई चेंज यहाँ पे पॉसिबल नहीं लग रहा। एक चेंज और हो सकता है, मिशेल मार्श आ जाए, बट मिशेल मार्श का ये आईपीएल बिल्कुल अच्छा नहीं गया। ऑस्ट्रेलिया के जितने ऑलराउंडर्स है ना वो पूरे आईपीएल में फ्लॉप हो रहे हैं, चाहे वो मैक्सवेल हो, चाहे वो ग्रीन हो या फिर मार्श हो, चाहे वो स्टोनियस हो, चारों फ्लॉप हो रहे हैं। पर जैसे ही टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप आएगा ना, ये चारों फॉर्म में आ जाएंगे। पता नहीं इनको आईपीएल में खेलने में दिक्कत होती है। अब सबसे बड़ी बात आती है कि भाई मैंने आपको बॉलर्स तो बता दिए, बट सबसे बड़ा प्रश्न है कि कौन सा बॉलर कितने ओवर्स करेगा, पावर प्ले और डेथ में कौन करेगा, ये अपन देखते हैं। अगर गुजरात टाइटंस की बात करूं तो उमेश यादव ने लास्ट मैच में पूरे चार ओवर कराए थे, स्पेंसर ने पूरे चार ओवर, राशिद खान ने चार ओवर, नूर अहमद ने चार ओवर और मोहित शर्मा ने चार ओवर। इन सब ने मिलकर अपने कंप्लीट ओवर्स कराए थे। और जो डेथ में बॉलिंग कराई थी वो कराई थी उमेश यादव, मोहित शर्मा और राशिद खान ने। अब आज के मैच में जो आपको रखने हैं वो है राशिद खान, मोहित शर्मा, दोनों को पक्का रख लेना, और तीसरा आप रख सकते हो नूर अहमद। मेरे अकॉर्डिंग नूर अहमद एक बेटर पिक बन सकता है। दिल्ली कैपिटल की तरफ से खलील, ईशांत शर्मा, मुकेश कुमार, अक्षर पटेल, कुलदीप यादव ने अपने पूरे ओवर्स कराए थे पांच, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं चार चार ओवर पांचों ने मिलकर कराए। डेथ में कराए खलील ने, ईशांत ने और मुकेश कुमार ने। आज के मैच के लिए जो बढ़िया पिक है वो है खलील अहमद, सबसे बढ़िया पिक पहला। दूसरा पिक जो आज के मैच के लिए बढ़िया निकल के आ रहा है वो है कुलदीप यादव और तीसरा मुकेश कुमार। ये मेरे अकॉर्डिंग तीन बेटर पिक होने वाले। अब गाइज आज के मैच के लिए मैं आप लोगों को फाइनल टीम दिखाने जा रहा हूं। मैं हमेशा से गाइज आपको पता है दो टीम बनाता हूं, एक टीम सेफ एक टीम रिस्की। बट आपको मैं फिर से बोलूंगा My11Circle ऐप पे खेलिए, बढ़िया एप्लीकेशन है। एक रुपए में आप मेगा ज्वाइन कर सकते हैं, पच्चीस हजार रुपए आपको फर्स्ट प्राइज मिलेगा। डिस्क्रिप्शन में comment पे लिंक है, जाके डाउनलोड करना और इस ऐप पे खेलना। अब आज के मैच में किसको कप्तान वाइस कप्तान बनाना है वो भी गाइज मैं अभी आपको बता दूंगा। तो सबसे पहले सेफ टीम देख लेते हैं। विकेट कीपर में ऋषभ पंत को रखा है, बैटिंग में शुभमन गिल, साई सुदर्शन, दो जीटी के मेन बैट्समैन है। यहाँ पे ट्रिस्टन स्टब्स, डेविड वार्नर और पृथ्वी शॉ, ये तीन बैट्समैन मैंने रखे हैं, स्टब्स, वार्नर और पृथ्वी शॉ। यहाँ पे राशिद खान और अक्षर पटेल को रखा है। यहाँ पे कुलदीप यादव, खलील अहमद और मोहित शर्मा को रखा है। ये सेफ टीम है। अब रिस्की पे दिखा देता हूँ। इस पे ऋषभ पंत को सेम रखा है, शुभमन गिल, साई सुदर्शन को सेम रखा है, वार्नर को सेम रखा है, बस जैक फ्रेजर को लेके आया हूं, पृथ्वी शॉ और ट्रिस्टन को ड्रॉप कर दिया। ऑलराउंडर में राशिद खान, अक्षर पटेल को रखा है और बॉलिंग में मैंने कुलदीप, खलील, मुकेश कुमार और उमेश यादव को लेके आया हूं। बाकी इस वाली टीम में मेरे अकॉर्डिंग है ना ये ज्यादा बेटर है। बस इस टीम में आप एक चेंज कर लेना, अक्षर पटेल को यहां से ड्रॉप कर देना, इसकी जगह आप नूर अहमद को लेके आ सकते हो जो मेरे हिसाब से बेटर पिक हो सकता है। कप्तान वाइस कप्तान के लिए आज के मैच में सबसे अच्छी चॉइस तो शुभमन गिल है, इसको सी कर सकते हो और वीसी आप ऋषभ पंत को बना सकते हो या फिर राशिद खान।
बाकी गाइज मैं लाइव आऊंगा शाम को पाँच बज के पैंतालीस मिनट पे, तब आप जुड़ जाना, तब मैं और आपको कंफर्म कर दूंगा। आप मेरे साथ जुड़ोगे तो आपको अपडेट मिल जाएगा। तो GT versus DC IPL का मैच डिटेल प्रीव्यू गाइज यहीं समाप्त होता है। और आज के मैच का फ्री गिव अवे का क्वेश्चन है, कौन सा प्लेयर आज के मैच में मैन ऑफ द मैच बन सकता है? आंसर आप comment सेक्शन में जाके देना और आंसर देते समय लिखना है जीटी वर्सेस डीसी, जो भी आंसर है जाके दे देना। तो गाइज मेरा वीडियो फुल इंफॉर्मेटिव था, एजुकेशन पर्पज से था और आप लोगों ने हमेशा की तरह इस वीडियो को भी इतना टाइम दिया, प्यार दिया, उसके लिए आप सभी भाइयों का बहुत बहुत धन्यवाद। जाते जाते वीडियो लाइक कर जाना, चैनल सब्सक्राइब कर जाना और ऐसे ही प्यार देते रहना। ठीक है भाइयों, नमस्कार। बाकी कोई भी चेंज होगा, कोई भी अपडेट होगा, वो आपको सब टेलीग्राम पे मिल ही जाएगा, तो वहां पे आप एक्टिव रहना।